गर्मा गर्म गट्टे नरम मुलायम बने हो तो किसे अच्छे नहीं लगते तो आज की रेसिपी वही है। हम बनाएँगे बिल्कुल सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाले गट्टे, कोई सब्ज़ी नहीं है ना। तो आप ये बना सकते हैं। गेस्ट को भी हमें गट्टे कभी कभी बना के खिलाने चाहिए तो चलिए बनाते हैं। डेढ़ कप बेसन लीजिए तो डेढ़ कप के हिसाब से बता रही हूँ अब थोड़ी सी कसूरी मेथी डालिए, साथ ही दो तीन चुटकी हींग मिलाएँगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसमें ज़रा सा जीरा मिलाते हैं, आधा टीस्पून से भी कम है, थोड़ी सी हल्दी और नमक और मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाइए। और इसमें एक चम्मच अगर हम सरसों का तेल मिला दें तो बहुत मुलायम बनते हैं, साथ ही दो चम्मच दही मिला देते हैं। आधा टीस्पून अजवाइन मिलाएँगे और पहले सारे इंग्रेडिएंट को हाथ से मिक्स करेंगे और देखेंगे डो जैसा सा हो जाएगा। और फिर आपने क्या करना है थोड़ा थोड़ा पानी मिलाना है, एक दो चम्मच पानी ही लगेगा, ज़्यादा नहीं। उससे आपने एकदम सॉफ्ट मुलायम सा आटा गूंद लेना है। और ये बेसन का हमने गट्टों के लिए आटा लगा लिया, इसे तेल मलकर हम दस मिनट के लिए रेस्ट कराएँगे। तो दस मिनट के लिए इसे रख देंगे। अब देखिए गट्टों का आटा जो रेस्ट हो रहा है और साथ ही मैंने पानी लग दिया उबलने के लिए। पानी एकदम बॉइलिंग होना चाहिए, उबल रहा होगा पानी तभी हम इसमें गट्टे बनाकर डालेंगे। और देखिए मुलायम सा आटा है, इसे थोड़ा सा हम हाथ में लेंगे, छोटी छोटी लोई लीजिए और उसे सिलेंड्रिकल शेप देनी जैसे कि गट्टों की होती है। इसे इस तरीके से आप हाथ से हथेली से चलाते हुए इस तरह से शेप दीजिए और जब पानी उबलने लगे तो इसे पानी में ट्रांसफ़र कर दीजिए उबालने के लिए। ये देखिए इस तरीके से। और गट्टे कैसे पता लगेगा पक गए, बारह तेरह मिनट लगते हैं, लेकिन ये जब हल्के होते हैं ऊपर आ जाते हैं तैर कर और फूल जाते हैं थोड़े से। तो ये एक तरफ उबल रहे हैं तो हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मीडियम फ्लेम पर ही आपने उबालने हैं। अब मिक्सी की जार में हम बना रहे हैं इसकी ग्रेवी के तरीके। इसमें थोड़ी सी हमने डाली है हरी मिर्च, लहसुन, अदरक थोड़ा थोड़ा डालिए और प्याज डाल दीजिए रफली काट कर और दो टमाटर डाल दीजिए और इसको अब हमने पीस कर एक तरफ रख देना है। तो देखिए थोड़ी सौंफ मिला देंगे ना तो और स्वाद बनते, तो आधा टीस्पून सौंफ मिला दी और सौंफ भी पिस गई है साथ ही। तो ये ग्रेवी तैयार है, उसमें दही भी पड़ती है तो आप एक कप या उससे थोड़ा कम दही ताज़ा लीजिए, उसमें नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला और धनिया पाउडर मिला दीजिए। तो इसे भी मिलाकर आप एक तरफ रख देंगे तो हमारा ग्रेवी का जो रेडी करना था हमने सामान कर लिया है। और साथ ही देखिए हमारे गट्टे भी हैं उबल के एकदम तैयार हो गए हैं, तैरने लगे हैं। इन्हें निकाल लेते हैं और इन्हें अब हम काटेंगे। लेकिन ये जो पानी है ना जिसमें हमने गट्टे बॉयल किए, इसे फेंकना नहीं है, ग्रेवी में ऐड करेंगे, इससे टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। अब गट्टों को हम काट लेते हैं। देखिए मैं काट कर दिखाती हूँ आपको कितने सॉफ्ट बने हैं, इतने अच्छे बने हैं और एकदम आप खाएंगे जब आप ग्रेवी में डाल कर इन्हें पका के अच्छे से खाएंगे तो बहुत अच्छे सॉफ्ट लगेंगे। और आपको चलिए एक तरफ रखते हैं। अब हमारी सारी तैयारी हो गई है। तो सूखे मसाले जो हमें फ्राई करने हैं उसमें हींग जीरा चाहिए, तेज़ पत्ता चाहिए, कसूरी मेथी और सूखी लाल मिर्चें चाहिए। अब ये रेसिपी मैं बना रही हूँ सरसों के तेल में, क्योंकि ऑथेंटिक रेसिपी सरसों के तेल में ही ज़्यादातर पकाई जाती है। तो दो बड़े चम्मच आप लीजिए सरसों का तेल, इसे थोड़ा सा अच्छे से गर्म कीजिए, फिर इसमें सारे सूखे मसाले, सूखी लाल मिर्च है, तेज़ पत्ता है और जीरा है थोड़ा सा, और एक कसूरी मेथी हमने ऐड कर दी है। हींग भी मिला देते हैं और इसे दो मिनट चलाएंगे, बस हल्का सा रंग थोड़ा सा गहराने लगे, काला नहीं करना है। तो इसमें पिसे हुए जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और टमाटर का पेस्ट बनाया था ऐड करते हैं और इसे तेज़ आंच पर हमने भूनना है।
हमने तब तक भूनना है जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे तो पाँच मिनट में, पाँच से छः मिनट में हो जाता है। अब मसाले को थोड़ा किनारा कीजिए और इसमें एक चम्मच बेसन मिलाइए और इसे थोड़ा सा किनारों पर पहले भूनिए दो तीन मिनट और फिर इसे मिक्स कर दीजिए। इससे क्या है हाँ एक ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी और दही का मिश्रण भी हम ऐड कर रहे हैं और वो दही जो है फटेगा नहीं, बहुत अच्छे से हमारी जो ग्रेवी बहुत क्रीमी और अच्छी होगी, टेस्टी भी होगी। तो दही ऐड कीजिए और ज़्यादा भूनना नहीं, दही ऐड करने के बाद बस मिक्स कीजिए क्योंकि मसाला तो हम पहले ही भून चुके हैं। अब इसमें ऐड कर देते हैं गट्टे जो हमने काट कर रखे थे और इसे दो से चार मिनट हमने भूनना है। हमारे गट्टे बहुत अच्छे से कुकड हैं, हमारा मसाला कुकड है, दो मिनट बस भूनिए। फिर इसमें हम पानी मिलाएँगे अकॉर्डिंगली। तो जो पानी बचा था ना गट्टों वाला वो मिलाते हैं, साथ ही थोड़ा और पानी मिलाएँगे। इसमें एक गिलास के करीब मैं पानी मिला दूँगी क्योंकि ग्रेवी आपको कितनी चाहिए उस पर डिपेंड करता है। जिसे काफ़ी रसेदार चाहिए तो आप पानी और भी मिला सकते हैं। अब पानी में आ गया बॉयल, इसको रख देंगे ढक के और दो से तीन मिनट, मतलब आप देख लीजिए टोटल तीन से पाँच मिनट के अंदर हमारे गट्टे जो हैं बहुत अच्छे से पक जाएँगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। बस अब इसमें मिलाइए हरा धनिया, गैस को बंद कर दीजिए। सभी मसाले हम पहले ही दही में ऐड कर चुके हैं। तो गर्मा गर्म गट्टे रेडी हो गए हैं और आपको भी अगर अच्छे लगते हैं गट्टे खाने और आपसे हार्ड बनते हैं, अच्छे नहीं बनते हैं, तो एक बार ये रेसिपी से ट्राई कीजिए, बहुत सिंपल और ईजी है। सादा सा फुल्का हो और गट्टे की सब्ज़ी हो तो खाकर तो मज़ा आ जाता है, मुझे तो आ गया। अब आप जल्दी से।